Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके Oppo A31 में यदि इसका लाउड speaker वर्क नहीं करता है तो आप उसको बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल और आसान तरीका मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, यहां पर वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि मैं इसमें आपको इसका वेज और इसका ट्रैक कंप्लीट बताने के साथ साथ आपको समझाने भी वाला हूँ कि हमारे जो speaker की लाइन है वो किन कंपोनेंट से होते हुए हमारी ऑडियो आईसी में जाती है और अगर उसमें कोई फॉल्ट आता है तो हम उसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर बिना किसी तरीके से अपना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात बताना चाहूँगा कि मैं अपने इस चैनल पर एक सीरीज स्टार्ट करी है, जैसे कि Oppo A31 में आने वाली कोई भी प्रॉब्लम, जैसे चार्जिंग से रिलेटेड चार्जिंग एरर है, battery temperature too high and low की प्रॉब्लम है, कॉन्टाज बैटरी का एरर है और स्लो चार्जिंग है, फेक चार्जिंग है, और उसके बाद नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ear speaker, loud speaker, low sound आता है, स्लो साउंड आता है, रीस्टार्ट प्रॉब्लम है, लाइट नहीं आ रही है, नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है, सिम नहीं चल रही है, इस सभी तरीके से प्रॉब्लम आने वाली प्रॉब्लम का मैंने एक सीरीज स्टार्ट करी है। जैसे Oppo A31 में अगर आपका इसमें कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। मैंने Oppo A31 में आने वाली हर एक प्रॉब्लम को मैंने एक्सप्लेन करा है। I hope दोस्तों ये प्लेलिस्ट ये जो मैंने बनाई है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगी। तो दोस्तों एक बार चैनल पर जाकर ज़रूर चेक कर लेना, क्योंकि मैंने अभी स्टार्ट करा है तो इसमें आने वाले हर एक प्रॉब्लम को मैं आपको सोल्यूशन बताऊंगा। तो दोस्तों, हम यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं हमारे सामने है ओप्पो का ये इकतीस का speaker, ठीक है, speaker हैं। तो इसमें देख सकते हैं जो इसकी ये वाली टच लाइन है, मैं आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक आपको समझाऊंगा कि देखो यहाँ पर सबसे पहले इन पॉइंट पर ये कनेक्ट होता है जब हम अपने इस मोबाइल को कनेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद एक ये एंटीने जो होते हैं वो हमारे यहाँ पर कनेक्ट होते हैं, ठीक है। एक एंटीना यहाँ पर कनेक्ट होता है और एक एंटीना हमारा यहाँ पर कनेक्ट होता है, ठीक है। जो आप यहाँ पर ये चार्जर सॉकेट है, चार्जर सॉकेट के ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं ये वाले दो जो एंटीने हैं, इन दोनों एंटीनों में यहाँ पर हमारा speaker कनेक्ट होता है। ये आप देख सकते हैं ये वाले दो पॉइंट। उसके बाद जो दे, देख सकते हैं दोस्तों ये वाला जो पॉइंट है वे है, ये है हमारा speaker का पॉजिटिव पॉइंट और ये है हमारा speaker का माइनस वाला पॉइंट। तो दोस्तों ये speaker की पॉजिटिव वाली लाइन है वो दोस्तों उसके बाद आ जाती है हमारे यहाँ पर, इधर से आती है सीधा। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर ऊपर की तरफ जो ये रजिस्टर लगा है, ये दोस्तों जीरो ओम का रजिस्टर है ये वाला देख सकते हो। ऊपर की तरफ जो ब्लैक कलर का इस पर आती है हमारे speaker की पॉजिटिव वाली लाइन, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों जो इधर वाला पॉइंट है वो है हमारे इसका माइनस वाला पॉइंट, और माइनस वाला पॉइंट हमारे यहाँ पर इस वाले जीरो ओम के रजिस्टर पर यहाँ पर आ जाता है दोस्तों। उसके बाद ये सीरीज़ के अंदर रहता है, पहले प्लस वाली सप्लाई को समझ लेते हैं। ये देखिए, उसके बाद इस वाले पॉइंट पे आता है, उसके बाद इस वाले पॉइंट पर सप्लाई आती है। अगर दोस्तों ये वाला आपका रजिस्टर ख़राब हो जाता है तो भी आपका speaker वर्क नहीं करेगा। अगर ये ख़राब हो जाता है, जैसे इधर आपकी ग्राउंड रीडिंग आ रही है, इधर नहीं आ रही है, तो आप इस पर जंपर भी कर सकते हो, ठीक है। जंपर करोगे तो भी आपका इसमें speaker वर्क करेगा। उसके बाद जो इसकी सप्लाई है, इसके पास में यहाँ पर देख सकते हैं, जो ये वाला एक टेस्ट पॉइंट दे रखा है, इसके पास में आपको अच्छे से दिख रहा होगा। ये देखिए, मैं आप थोड़ा सा यहाँ पे ये पॉइंट है, एक पॉइंट यहाँ पे, और ये एक कैपेसिटर है यहाँ पर ऊपर की तरफ, इस वाले यहाँ से इस वाले कैपेसिटर के इस वाले पॉइंट पर जाता है, ठीक है। अगर दोस्तों ये वाला आपका कैपेसिटर अगर यहाँ पर है, ये अगर शॉर्ट हो जाता है तो भी आपका speaker वर्क नहीं करेगा, आपकी लाइन शॉर्ट दिखाएगी। और इसी तरीके से दोस्तों इसमें आप पहले इसको अच्छे से समझ लीजिए, उसके बाद ही अपने मोबाइल में वर्क करें, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों अगर आपके यहाँ इस वाले पॉइंट में जाती है और उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आप देख सकते हैं ये वाला एक कैपेसिटर है यहाँ पर नीचे की तरफ, इसमें जाती है। उसके बाद ऊपर की तरफ एक एन सी पॉइंट है, मतलब यहाँ पर कोई भी कंपोनेंट कनेक्ट नहीं है। एक पॉइंट ये है, एक ये है, जो इधर वाले में हमारा इसका माइनस वाली लाइन आती है और उसके बाद ये कहाँ पर जाती है और इसी तरीके से ये हमारी प्लस वाली लाइन यहाँ पर निकल जाती है। ये हो गई प्लस वाली और ये हो गई इसकी माइनस वाली लाइन, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये आती है हमारे इस कनेक्टर के इस वाले पॉइंट पर, ठीक है। जो आप ये कनेक्टर देख रहे हैं, इस कनेक्टर के नीचे की तरफ जो आपको दो पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, ये वाले, इस पर आती है हमारे speaker की पॉजिटिव वाली लाइन और उसके बाद जो ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं जो ये दो पॉइंट हैं, ये हैं हमारे speaker के माइनस वाले पॉइंट। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पर आती हैं और इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पर ऊपर की तरफ जाती हैं हमारे इस वाले कनेक्टर पर, ठीक है। इस वाले कनेक्टर पर ऊपर की तरफ प्लस वाला प्लस वाली सप्लाई आती है और नीचे की तरफ जो है हमारी इसकी माइनस वाली सप्लाई आती है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं ये वाली माइनस सप्लाई यहाँ पर आ गई और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी ये देखिए ये वाले जो आपको कंपोनेंट दिखाई दे रहे होंगे ये वाले, उसमें से जो पॉजिटिव वाली लाइन है वो हमारी पॉजिटिव वाली लाइन आती है यहाँ पर इधर वाले इस वाले कैपेसिटर के अंदर, ठीक है, इस वाले कैपेसिटर के अंदर आती है और उसके बाद दोस्तों हमारी इस कोयल में जाती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट में जाता है और उसके बाद दोस्तों हमारी इस ऑडियो आईसी के अंदर चला जाता है, ठीक है। और उसके बाद इसकी जो माइनस वाली लाइन है वो हमारे इधर इस वाले पॉइंट पर आती है, ठीक है, माइनस वाले इधर पे पॉइंट पर आती है और उसके बाद इसकी प्लस इधर वाले इस वाले कोयल में आती है, उसके बाद इस वाले कोयल में आती है, कोयल के इस पॉइंट पर आती है और उसके बाद हमारी साउंड आईसी में चले जाती है। तो दोस्तों इस तरीके से होता है हमारा स्पीकर में speaker का वेज। और दोस्तों अगर आप देख सकते हैं, अगर आपके प्लस वाले लाइन में अगर शॉर्टिंग आ रही है तो आप चेक कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप इन कंपोनेंट। देखो ये वाला जो कंपोनेंट है यहाँ ऊपर जो कैपेसिटर लगा है, ये है हमारे इस ग्राउंड से कनेक्ट है। अगर शॉर्टिंग की आती है तो हमारे इस वाले कैपेसिटर को आप हटाकर देख सकते हैं। अगर इसको हटाकर नहीं देखना चाहते, हो सकता है आपकी इस बोर्ड में भी शॉर्टिंग हो, तो क्या करना है आपको सीसी बोर्ड को पूरा अलग कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर शॉर्टिंग चेक करनी है। अगर बाद पे सीसी बोर्ड के में यहाँ पर शॉर्टिंग आ रही है तो फिर उसके बाद इस वाले आप कैपेसिटर को हटा सकते हैं, आपकी शॉर्टिंग निकल जाएंगी। और अगर लाइन मिसिंग आती है, जैसे रीडिंग यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं आ रही है एंटीने पे, तो आप यहाँ पर एक पहले इस वाले पॉइंट पर चेक कर सकते हैं, उसके बाद इस वाले पॉइंट पर चेक कर सकते हैं। आप अपनी प्रॉब्लम को इस तरीके से सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, और हमारी साउंड आईसी को वर्क करने के लिए जो वोल्टेज की ज़रूरत होती है, जैसे हमें काम करने के लिए, बोलने के लिए, हमें दैनिक जो प्रतिक्रिया होती है उसको करने के लिए जो हमें ताकत की ज़रूरत होती है, उसी तरीके से हमारी साउंड आईसी को काम करने के लिए पावर की ज़रूरत होती है। वो पावर मिलता है हमारे यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर, ठीक है। यहाँ पर आपको 3.7 से लेकर 4.2 के बीच वोल्टेज देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। और ये वोल्टेज अगर आपको नहीं मिलती है तो दोस्तों हमारे ये पीछे की तरफ, पीछे की तरफ जो हमारी ये आईसी है, ठीक है, ये पीछे की तरफ जो हमारी ये वाले आईसी हैं बी क्यू आईसी, उसके इस कोयल के ऊपर यहाँ पर इन पॉइंटों पर यहाँ पर इसका वीपीएच पावर आता है, जो इन कैपेसिटर से होते हुए हमारे इस पॉइंट से आता है। तो यहाँ पर आपको 3.7 से लेकर 4.2 वोल्टेज मिलेगा, तो आपको यहाँ पर इसमें जंपर कर देना है अगर वोल्टेज नहीं मिलता है। तो दोस्तों इस तरीके से होता है हमारे Oppo A31 में speaker का वेज। अगर दोस्तों आपके अगर साउंड प्रॉब्लम अगर और भी कुछ आता है तो आप चैनल पर एक बार जाकर प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करें। Oppo A31 में आने वाली सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दिया गया है। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए।